हेलो दोस्तों, मेरे चैनल Preeti खाना खजाना में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत आसान सी रेसिपी, लौकी का हलवा। ये बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ मैंने एक किलो लौकी ले ली है, उसको अच्छे से धुल कर फिर छील लिया है। अब उसको काट लेंगे और जो बीच में जो पार्ट है ना, बीज वाला, इसको निकाल कर और फिर कद्दूकस कर लेंगे। इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे, ना बहुत बारीक करेंगे ना बहुत बड़ा करेंगे, मीडियम साइज़ में कद्दूकस कर लेंगे। और कद्दूकस करने के बाद इसका रस नहीं निकालना है। रस हम जब निकालते हैं जब लौकी की बर्फ़ी बनाते हैं। अब एक कढ़ाई मैंने दो छोटे चम्मच घी डालकर गर्म कर लिया है। अब इसमें लौकी डालकर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, लगभग चार से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेंगे। चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब यहाँ पर हम चीनी डाल देंगे। चीनी मैंने यहाँ बहुत कम यूज़ की है, लगभग पचास ग्राम। आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। चीनी घुलने के बाद लगभग पाँच मिनट तक स्लो आंच में लौकी को पका लेंगे। ये बहुत अच्छे से पक जाएगी और थोड़ा कलर भी चेंज हो जाएगा। चार से पाँच मिनट के बाद मैंने यहाँ पे तीन सौ ग्राम के लगभग मावा डाला है, इसको खोया भी बोलते हैं। और गैस का फ्लेम मीडियम करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट तक ऐसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। हलवा अच्छे से पक गया है। अब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए जो आपको पसंद हो, लेकिन हाँ, हलवा में आप गरी ज़रूर डालिए। गरी के डालने से लौकी का हलवा का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब गैस को कर देंगे बंद और आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेवर के लिए इलायची डालेंगे, अगर आपको नहीं है पसंद तो आप मत डालिए, ऐसे ही लौकी का हलवा बहुत स्वादिष्ट लगता है। यहाँ पे एक बाउल में सर्व कर लिया है। देखने में कितना यमी लग रहा है, खाने में और भी स्वादिष्ट है।